यह धर्ती गोल है और सूर्य और चंद्रमा भी गोल है यहां तक की सभी ग्रह उपग्रह और तारों का आकार भी गोल है लेकिन क्या आप जानते हैं कि ब्रह्मान के यह सभी पिंड गोल क्यों है विज्ञान के एक सधांत के अनुसार ब्रह्मान की हर वस्तू नियूमतम उर्जा स्थिती में रहना चाहती है क्योंकि नियूमतम उर्जा स्थिती में ही वस्तूओं में अधित्तम स्थिरता आती है अब सवाल उठता है कि वस्तूओं के किस रूप में उनकी उर्जा नियुम्तम होगी वैसे तो सभी रचनाओं में गोली की ही बनावच ऐसी है जिसकी सतह का छेतर फल सबसे कम होता है इसलिए गोलाकार वस्तूओं की सतह की उर्जा नियुम्तम होती है इसी नियुम्तम से अधिक्तम स्थिर्टा को प्राप्त करने के लिए वस्तुएं गेंद जैसा आकार धारन करने की कोशिश करती हैं यही कारण है कि सूरच चान तारे धर्ती और दूसरे सभी की खगोली ये पिंडों की बनावच गोल होती है वर्षा में गिरने वाली पानी की बूंदे भी गोल होती है इसका कारण भी यही है कि गोलाकार बूंद की सता की उर्जा नियुम्तम होती है और उसकी स्थिर्था अधिक्तम होती है अडू और परमानू की बनावच भी गोला है क्योंकि पर्मानुओं में उपस्थित इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन और न्यूट्रॉन जैसे कंड भी गोल हैं वैसे आपने देखा होगा कि मनुष्य भी कम से कम काम करके अधिक से अधिक प्राप्त करना चाहता है पहणे वाला विध्यारती भी कम से कम श्रम शक्ति द्वा परिक्षा में अधिक से अधिक अंग प्राप्त करना चाहता है इसलिए नियूम्तम उर्जास्थिती को प्राप्त करने की प्रवत्ती सभी वस्तूओं में हैं जैसे ही कोई वस्तू नियूम्तम उर्जास्तर को प्राप्त कर लेती है उसकी बनावच गेंज जैसी गोल हो ज जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें